दोस्तों अगर खाने में नमक थोड़ा भी कम या ज़ादा हो तो खाना बे स्वाद सा लगता है भोजन का स्वाद बढ़ाने के साथ ही स्वास्ती की द्रिष्टी से नमक काफी फायदमन्ध होता है लेकिन यदि आप नहने के पानी में भी थोड़ा सा नमक डाल कर नहाएं तो क्या आप जानते हैं? हमारे शरीर को कितनी बीमारियों के खत्रों से बचाया जा सकता है? अगर नहीं तो आईए जानते हैं पानी में नमक डाल कर नहाने के कुछ असरदार फायदों के बारे में पहला सर्धियों में होने वाले स्कीन प्राबलम से यदि आप छुटकारा पाना चाहते हैं तो आप नहते समय पानी में नमक मिला कर नहाएं दूसरा शरीर में मौझूद हार्मफुल बैक्टरिया को खत्म करने के लिए पानी में नमक मिला कर नहाएं तिसरा पानी में नमक मिला कर नहाने से स्कीन ग्लो करने लगती है और शरीर में होने वाले खुशकी को खत्म कर सकते हैं चौथा, इदे आप किसी तरह के ज्वेंट पेनी या फिर हड्डियों से होने वाले दर्द से परिशान हैं, तो आप गरम पानी में नमक डाल कर नहाएं, इससे आपका दर्द जल्दी ही कम हो जाएगा। पाँचवा, मान स्पेशियों की सुजन को खत्म करने के लिए गर्म पानी में नमक मिला कर नहाना अच्छा होता है। 6. इसकीन की चमक खत्म करने वाले डैड इसकीन सेल्स का जड़ से खात्मा करने के लिए पानी में नमक मिला कर नहाने से सकीन गलोग करने लगती है साथवा, शेरिर में फंगल इंफेक्शन और दाद जैसे भेंकर परिशानी होने पर पानी में नमक मिला कर नहाने से पायदा होता है आठवा, जादा खुले में काम करने की वजह से लोगों की तवचा काफी जल्दी डैट पढ़ जाती है ऐसे में लोगों को रोज हलके गुर्णगुने पानी में नमक मिला कर चहरा धोना चाहिए नववा, पानी में नमक मिला कर नहाने से चहरे पर पढ़ने वाली जुर्यों के प्रभाव से छुटकारा पाया जा सकता है दसवां अगर आप पानी में नमक मिला कर नहाते हैं या नहानी की सोच रहे हैं तो हमेशे याद रखें कि पानी में सिर्फे एक चमच नमक का ही प्रयोग करें क्योंकि इससे ज़्यादा नमक आपको नुकसान पहुचा सकता है तो दोस्तों कैसी लगी ये ज़्यानकारी आप हमें जरुर बताएं और अपने दोस्तों और समन्धियों के साथ इस वीडियो को शेयर अवश्य करें इस वीडियो में बस इतना ही अगली वीडियो मैं आपसे फिर मिलूँगा तब तक के लिए स्वस्त रहें खुश रहें अन्यमात